अस्सलामुअलैकुम, this is Bisma Sheikh और आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर नंबर ट्वेल्व टेम्परेचर पढ़ेंगे। सो प्रीवियस वीडियोस में हमने इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर लिया था इस चैप्टर का और इस वीडियो में अब हम इसकी पर एक्सरसाइज वन और टू शुरू करेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो ये आपका वर्क एक्सरसाइज वन का क्वेश्चन नंबर वन है। इसमें दिया हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, at ten degree Celsius, ten degree Celsius the ice will, तो ऐसा ये आपसे पूछ रहे हैं कि जब टेम्परेचर जो है वो टेन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा तो आइस क्या होगी, आइस मेल्ट हो जाएगी। देखिए आइस विल मेल्ट, तो फर्स्ट वाले का हो गया मेल्ट, आप यहाँ पे लिख देंगे मेल्ट। उसके बाद है if my body temperature is thirty nine degree Celsius I must और must not see see the doctor. So अगर हमारा बॉडी टेम्परेचर थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस होगा तो हमें डॉक्टर को दिखाना चाहिए या नहीं। तो अगर हम सेल्सियस में देखें टेम्परेचर तो हमारा नॉर्मल जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, आपकी बुक में भी गिवन है ये। लेकिन अगर हमारा इससे ज़्यादा टेम्परेचर इससे कम होगा तो हमें डॉक्टर को दिखाना ही होता है। तो हमारा थर्टी नाइन है तो ऑब्वियसली थर्टी नाइन थर्टी सेवन से बड़ा है, तो I must see the doctor. उसके बाद है when the temperature went above forty degree Celsius it became very, अगर टेम्परेचर फोर्टी डिग्री से ज़्यादा हो जाए तो वो क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, हॉट हो जाता है। उसके बाद है I had to wear dash clothes when the temperature was ten degree Celsius. So ten degree में ठंड होती है इसलिए हमें वार्म क्लोथ्स पहनने चाहिए, वार्म मतलब गर्म क्लोथ्स। उसके बाद है when my body temperature is dash I am full of energy. So यहाँ पे देखिए, ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे फ़ारेनहाइट दिया हुआ है या सेल्सियस दिया हुआ है, तो इधर आपका सेल्सियस दिया हुआ है। सो, सो आपको कितने डिग्री सेल्सियस में आप, आपकी body temperature full of energy होता है, तो वो होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। मैंने बताया ना थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस अगर आपको बॉडी टेम्परेचर तो आप फुल ऑफ एनर्जी है। सो यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर टू शुरू करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ है choose the correct answer by putting a tick sign.
Which is the most correct temperature for a glass of juice. So आप एक ग्लास ऑफ जूस है उसके लिए कौन सा ज़्यादा सही टेम्परेचर है, 50 डिग्री सेल्सियस या 5 डिग्री सेल्सियस। अब देखिए अगर 50 डिग्री सेल्सियस होगा तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, 5 डिग्री सेल्सियस ठंडा होगा और जूस ठंडा ही पिया जाता है, तो यहाँ पे आ जाएगा 5 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, उसके बाद है अ हॉट बाथ। अब अब आपको गरम गरम बाथ लेनी है, नहाना है, तो उसके लिए कैसा कैसा आपको पानी चाहिए। सो, एक है 220 फ़ारेनहाइट एंड 120 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसके लिए आपको चाहिए 120 डिग्री फ़ारेनहाइट, क्योंकि 220 डिग्री फ़ारेनहाइट कुछ ज़्यादा ही गर्म हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 120 डिग्री फ़ारेनहाइट। उसके बाद है आइसक्रीम। सो एक है 30 डिग्री फ़ारेनहाइट, एक है 65 degree Fahrenheit. So ice cream जो है वो होगी आपकी 30 डिग्री फ़ारेनहाइट, 30 डिग्री फ़ारेनहाइट, क्योंकि 65 डिग्री फ़ारेनहाइट अगर हमने लिया तो वो कुछ ज़्यादा ही गर्म हो जाएगा और इतने में आइसक्रीम हमारी मेल्ट हो जाएगी। उसके बाद है a cup of soup. So ये सूप जो होता है वो हम गर्म पीते हैं, सो 20 डिग्री सेल्सियस कुछ ज़्यादा ही ठंडा हो जाएगा। हमें कप ऑफ सूप के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए, 85 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद है you could make a snowman at, आपको एक स्नोमैन बनाना है तो उसके लिए कितना टेम्परेचर होना चाहिए, वो होगा 25 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है,
ठीक है, सबने पागल बना दिया।
तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। सो क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो इसमें सबसे पहला पार्ट है which is colder, zero degree Fahrenheit और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। तो इन दोनों में ज़्यादा ठंडा जो है वो आपसे पूछा जा रहा है, तो इन दोनों में ज़्यादा ठंडा कौन सा है, ज़ीरो डिग्री फ़ारेनहाइट। उसके बाद है which temperature is better for outdoor skating. So outdoor skating के लिए कौन सा बेटर टेम्परेचर है, 28 डिग्री फ़ारेनहाइट और 28 डिग्री सेल्सियस। सो वो है 28 डिग्री फ़ारेनहाइट। उसके बाद पूछा जा रहा है आपसे you could fly, oh sorry, which temperature is better for a picnic, 25 degree Celsius और 25 degree Fahrenheit. So better temperature जो है वो आपका 25 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है you could fly a kite at temperature 30 degree Celsius और 30 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसमें आपका आएगा 30 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद है your room will be comfortable at a temperature 65 degree Celsius और 65 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसका सही आंसर है 65 डिग्री फ़ारेनहाइट।
तो चलिए अब हम वह एक्सरसाइज टू के तरफ बढ़ते हैं। सो फॉर एक्सरसाइज टू में आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the most commonly use liquid in thermometer called, what colour is it. So आपका थर्मामीटर जो होता है उसमें जो लिक्विड होता है उसका नाम होता है mercury, M E R C U R E, mercury. और इसका कलर जो होता है वो सिल्वर ही होता है। Okay, silver colour, silver colour का वो होता है मर्करी। उसके बाद आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर टू में, what happens to it when the temperature rises. तो अगर टेम्परेचर बढ़ता है, राइज होता है, तो मर्करी में क्या होता है? सो, जब टेम्परेचर राइज करता है तो मर्करी भी राइज करता है, मर्करी भी ऊपर की तरफ आता है। आपने थर्मामीटर में देखा होगा जब आपका टेम्परेचर, आपको बुखार होता है, मम्मा आपका टेम्परेचर चेक करती हैं, तो वो जो होता है मर्करी वो ऊपर आता है चढ़कर। और फिर क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, what happens to it when the temperature falls. So temperature जब फॉल होता है तो क्या, क्या होता है मर्करी में? तब मर्करी भी फॉल करता है, मर्करी भी नीचे की तरफ आता है। उसके बाद आप क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है, what is the name given to a thermometer use by doctors. So वो थर्मामीटर जो कि डॉक्टर्स यूज़ करते हैं उस थर्मामीटर को क्या कहा जाता है? उसको कहते हैं क्लिनिकल थर्मामीटर। ओके, उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, which scale has the greater range of numbers. So आपसे पूछ रहे हैं कि कौन सी, आपको मैंने ये तो बता ही दिया था कि दो स्केल्स होती हैं, एक होती है फ़ारेनहाइट, एक होती है सेल्सियस। तो ये पूछ रहे हैं कि कौन सी स्केल के पास ज़्यादा रेंज है नंबर्स की। सो, वो स्केल है आपकी फ़ारेनहाइट, उसके पास ज़्यादा रेंज है नंबर्स के। सो, आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ है change these temperatures into Fahrenheit. So आपको यहाँ पे सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में चेंज करना है। सो, इसमें आपका फर्स्ट पार्ट है forty degree Celsius. So forty degree Celsius को आपको फ़ारेनहाइट में चेंज करना है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि ये आप कैसे सॉल्व करेंगे प्रीवियस वीडियो में। अगर आपने वो, अ, इंट्रोडक्शन वाली वीडियो नहीं देख रखी है तो आप वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वो वहाँ से देख लीजिएगा। सो फोर्टी को हम सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाय फाइव से, ये इसका फॉर्मूला होता है। पहले हम इसे नाइन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद हम इसमें थर्टी टू प्लस करेंगे। सो इसे इससे मल्टीप्लाई करते हैं, सो हम ये फाइव से इसे डिवाइड कर देंगे। सो फाइव वन ज़ा फाइव एंड फाइव एट ज़ा फोर्टी, उसके बाद नाइन एट ज़ा इज सेवेंटी टू।
उसके बाद आप सेवेंटी टू में क्या करेंगे, प्लस करेंगे thirty two. So seventy two plus thirty two is one hundred and four degree Fahrenheit आप इसके साथ में लगा देंगे। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। सो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको दिया हुआ है change these temperature into Celsius. तो आपको फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। सो, इसका ओ सॉरी इसका फर्स्ट पार्ट है सिक्सटी फाइव डिग्री फ़ारेनहाइट। सो इसको आप कैसे चेंज करेंगे? सबसे पहले अगर आपको फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में चेंज करना है तो सबसे पहले आप इसमें क्या करते हैं, थर्टी टू माइनस करते हैं। सो, इसमें आप थर्टी टू माइनस करेंगे तो आपका आंसर आएगा थर्टी थ्री। उसके बाद आप इसमें मल्टीप्लाई करेंगे five by nine. So thirty three into five by nine. So आप इसमें ये मल्टीप्लाई करेंगे तो अब इसे डिवाइड करना शुरू करिए तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री। उसके बाद अभी और नहीं कर सकता तो आप इसे लिख लीजिए मल्टीप्लाई करके फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव और नीचे थ्री एज इट इज़ आ जाएगा। उसके बाद अब आप इसे डिवाइड करिए तो आपका आंसर डेसिमल में आएगा। तो डेसिमल में आपका आंसर कुछ ऐसा आएगा एटीन पॉइंट थ्री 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 और ऐसे आएगा। तो इसमें अब आप क्या लिखेंगे, अप्रॉक्सीमेट आंसर लिखेंगे, मतलब डेसिमल को भूल जाइए। आप कैसे लिखेंगे आंसर अपना, एटीन और लास्ट में लिख देंगे अप्रॉक्स, मतलब अप्रॉक्सीमेट आंसर एटीन है।